हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, हम मार्केट से अच्छा रिटर्न तो बनाना चाहते हैं, लेकिन जब तक हमारे पास एक अच्छा पोर्टफोलियो नहीं हो, हम अच्छे रिटर्न कैसे बना सकते हैं? हम सही जगह जब तक invest नहीं कर रहे होंगे तब तक मार्केट से अच्छा रिटर्न कैसे बना सकते हैं? तो फ्रेंड्स, मैं आपके लिए आज के वीडियो में best 5 mutual funds लेके आया हूं, जो कि अलग-अलग कैटेगरी से काफ़ी अच्छे हैं। आज के टाइम में तो वो अच्छा परफॉर्म कर ही रहे हैं, साथ ही फ्यूचर में भी उनके अच्छा रिटर्न देने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं। तो फ्रेंड्स, आप वीडियो में एंड तक बने रहेगा और चैनल पे पहली बार विजिट करें तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। आइए अब हम आगे बढ़ते हैं। फ्रेंड्स, best 5 mutual fund में सबसे पहला वाला फंड है आपका पराग पारिख फ्लेक्सी कैप फंड, जो कि एक फ्लेक्सी कैप कैटेगरी का है। यानी इस mutual fund के पास पूरी फ्लेक्सिबिलिटी होती है कि ये किसी भी मार्केट कैपिटलाइजेशन वाली कंपनी में कितना भी कभी भी invest कर सकता है। यानी ये मार्केट सिचुएशन को देख के कभी भी लार्ज कैप बन जाता है, कभी भी मिड कैप बन जाता है और कभी भी स्मॉल कैप बन जाता है। जहां पे ज़्यादा स्कोप दिखता है उस टाइप का ये mutual fund अपने आप को कन्वर्ट कर देता है। तो ये काफ़ी अच्छा mutual fund है, आज के टाइम में बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है और फ्यूचर में भी इसके अच्छे रिटर्न देने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा है। तो नंबर वन पे मैंने इस mutual fund को लिया है। इस mutual fund के मैंने यहाँ पे rolling रिटर्न्स ओपन किए हैं 2016 से 3 ईयर के rolling रिटर्न्स देख रहे हैं हम इस mutual fund के। इस mutual fund ने अपनी कैटेगरी को काफ़ी अच्छे से बीट किया है, हमेशा अपनी कैटेगरी एवरेज से अच्छे रिटर्न परफॉर्म किए हैं। 2016 से दिसंबर 2016 से दिसंबर 2019 के रिटर्न देखें तो इस mutual fund ने 13.62% के रिटर्न परफॉर्म किए हैं। और आज के टाइम में यानी करंट इसके रिटर्न देखें हम नवंबर 2018 से नवंबर 2021 से तो 31.13% के रिटर्न ये mutual fund आज के टाइम में परफॉर्म कर रहा है। तो एवरेज इस mutual fund के रिटर्न आप 20% एक्सपेक्ट कर सकते हैं अगर लॉन्ग टाइम आप invest इसमें करना चाहते हैं तो। डाउन साइड प्रोटेक्शन देख लें हम इस mutual fund का, तब जब मार्केट में डाउनफॉल आया तब कैटेगरी एवरेज नेगेटिव में 8.72% गिर गया था, तब इस mutual fund ने पॉजिटिव रिटर्न्स दिए थे, यानी आपका जो investment है उसको ये नेगेटिव में नहीं लेके गया था। ये सबसे बड़ी बात होती है। और इसको थोड़ा हम डिटेल में समझें तो यहाँ पे इस टेबल को देखिए आप, लेस देन 0% के रिटर्न इस mutual fund ने कभी भी नहीं दिए, यानी कि नेगेटिव रिटर्न इस mutual fund के कभी भी नहीं रहे हैं, जबकि कैटेगरी एवरेज ने 29.35% टाइम्स नेगेटिव में रिटर्न दिए हैं। और ग्रेटर देन 20% के रिटर्न भी इसने बहुत ज़्यादा बार दिए, 31.99% टाइम्स, यानी बहुत ज़्यादा बार ये 20% से ऊपर आपके रिटर्न दे रहा है। और 15 से 20% के रिटर्न भी ये 16.54% टाइम्स दे रहा है। 12 से 15% के रिटर्न ये 30.15% टाइम्स दे रहा है। तो फ्रेंड्स, नंबर वन मैंने इसलिए इसको रखा है कि काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा है और, और इस mutual fund के पास पूरी फ्लेक्सिबिलिटी है।
दूसरा mutual fund लिया है मैंने large and mid cap category से, जो कि मेरा asset emerging blue chip mutual fund है। फ्रेंड्स, ये भी काफी अच्छा mutual fund है जो लार्ज कैप और मिड कैप दोनों मार्केट कैपिटलाइजेशन वाली कंपनीज में invest करता है, यानी टॉप 250 कंपनीज में ये अपना मेजर एक्सपोजर invest कर सकता है। बाकी थोड़ा बहुत ये स्मॉल कैप में भी invest कर सकता है। तो इसको भी एक वास्ट मार्केट मिल जाता है कि ये टॉप 250 कंपनी में अपना पैसा invest कर सकता है। इस mutual fund के भी मैंने rolling returns ओपन किए हैं, तो इसके rolling returns हमेशा कैटेगरी एवरेज से ज़्यादा रहे हैं, हमेशा कैटेगरी एवरेज को इसने बीट किया है। हमारे को ये ध्यान रखनी है कि अपना mutual fund कैटेगरी एवरेज को बीट करे, साथ ही बेंचमार्क को भी बहुत अच्छे से वो बीट करना चाहिए। जब स्टार्टिंग से इसके rolling रिटर्न देखें तो यहाँ पे 17.36% के रिटर्न ये परफॉर्म कर रहा था और आज के टाइम में यानी करंट ये सबसे अच्छे रिटर्न परफॉर्म करा है 29.49% टाइम्स, जो कि काफ़ी अच्छे रिटर्न्स हैं। फ्रेंड्स, सबसे ज़्यादा रिस्क लेता है स्मॉल कैप, उसके बाद लेता है मिड कैप, उसके बाद लेता है लार्ज एंड मिड कैप, और सबसे कम रिस्क लेता है लार्ज कैप यानी ब्लू चिप mutual fund. तो इसकी रिस्क लार्ज कैप के कंपैरिजन में तो ज़्यादा है, लेकिन small cap and mid cap से इसकी रिस्क थोड़ी सी कम हो जाती है। अब डाउन साइड प्रोटेक्शन देखें तो जब कैटेगरी एवरेज नेगेटिव में 9.31% के रिटर्न परफॉर्म कर रहा था, तब इसके रिटर्न थोड़े से नेगेटिव में गए थे 2.33%। बहुत ज़्यादा नेगेटिव में नहीं गए, लेकिन थोड़े से गए थे। ऐसा नहीं कि कैटेगरी एवरेज से ज़्यादा नेगेटिव में चले जाए, ऐसा mutual fund कभी नहीं होना चाहिए। थोड़ा और हम इसको डिटेल में समझें तो इसने लेस देन 0% के रिटर्न तो दिए हैं, लेकिन 1.47% टाइम्स ही दिए, बहुत ज़्यादा बार नहीं दिए। और ग्रेटर देन 20% के रिटर्न देखिए आप 25.37% टाइम्स इसने परफॉर्म किए हैं, और 15 से 20% के रिटर्न भी इसने काफ़ी ज़्यादा बार दिए, 23.90% टाइम्स। तो ये भी काफ़ी अच्छा mutual fund है। थर्ड नंबर का mutual fund जो मैंने लिया है वह है स्मॉल कैप कैटेगरी से Axis small cap fund direct growth, यानी ये टॉप 250 कंपनीज होती है उनको छोड़ करके जो छोटी कंपनीज होती है उनमें अपना मेजर एक्सपोजर invest करता है। टॉप 250 कंपनी में भी ये थोड़ा बहुत पैसा invest कर सकता है, लेकिन ज़्यादा पैसा इसकी स्मॉल कैप कैटेगरी की कंपनीज में रहता है। इसकी रिस्क सबसे ज़्यादा होती है large cap, mid cap and large and mid cap category के कंपेरिजन में। इसके rolling रिटर्न समझे हम यहाँ पे, तो इसने भी अपनी कैटेगरी एवरेज को काफ़ी अच्छे से बीट किया, हमेशा कैटेगरी एवरेज से ज़्यादा रिटर्न दिए हैं। और यहाँ पे जब स्टार्टिंग में यानी 2016 में इसके रिटर्न परफॉर्म कर रहा था 14.77% और आज के टाइम में करंट रिटर्न ये परफॉर्म कर रहा है यहाँ पे 35.20% टाइम्स। फ्रेंड्स, ये रिस्क ज़्यादा लेके चल रहा है तो रिटर्न्स भी इसके हमेशा सबसे ज़्यादा ही होते हैं, बस यहाँ पे रिस्क थोड़ा हाई हो जाता है। और डाउन साइड प्रोटेक्शन देखें तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा डाउन में नहीं गया है। जब कैटेगरी एवरेज नेगेटिव में 13.08% के रिटर्न दे रहा था, तब ये नेगेटिव में ओनली 0.01% के रिटर्न परफॉर्म कर रहा था, बहुत ज़्यादा नेगेटिव में नहीं गया है, जबकि इसकी कैटेगरी स्मॉल कैप है। और थोड़ा और हम इसको डिटेल में समझें तो यहाँ पे लेस देन जीरो परसेंट के रिटर्न इसने only zero point three seven percent times दिए, जो कि large and mid cap category का जो mutual fund देखा उससे भी कम इसने नेगेटिव में रिटर्न दिए हैं। और ग्रेटर देन ट्वेंटी परसेंट के रिटर्न तो इसके आवसम है twenty seven point two one percent times, और फिफ्टीन से ट्वेंटी परसेंट के रिटर्न तो इसने twenty five point three seven percent times दिए, जो कि काफ़ी अच्छे रिटर्न रहे। और फोर्थ नंबर का जो मैंने फंड लिया है वो है आपका ई एल एस एस फंड, यानी इक्विटी लिंक्ड सेविंग स्कीम। इसके तहत आप इनकम टैक्स में छूट ले सकते हैं, डेढ़ लाख रुपए तक अमाउंट है आपका, उस पर आप टैक्स बचा सकते हैं, यानी कि ये एक टैक्स सेवर mutual fund है। इस mutual fund का नाम है Canara Robeco equity tax saver mutual fund. जैसा कि इसके नाम में ही टैक्स सेवर आता है, इस mutual fund में invest करके आप इनकम टैक्स एक्ट के सेक्शन एटी सी के तहत आपकी डेढ़ लाख रुपए की इनकम पर टैक्स बचा सकते हैं। इस mutual fund के rolling returns देखें तो इसने भी अपने कैटेगरी एवरेज को काफ़ी अच्छे से बीट किया है। 2016 में ये रिटर्न परफॉर्म कर रहा था 14.51% और आज के टाइम में यानी करंट ये रिटर्न परफॉर्म कर रहा है 28.05%। इसका डाउन साइड प्रोटेक्शन देखें तो ये नेगेटिव में गिरा था, लेकिन बहुत कम गिरा था। जब कैटेगरी एवरेज नेगेटिव में 8.89% की रिटर्न परफॉर्म कर रहा था, तब ये ओनली नेगेटिव में 0.36% रिटर्न परफॉर्म कर रहा था। बहुत ज़्यादा ये नेगेटिव में नहीं गया है। थोड़ा और हम इसको डिटेल में समझे तो लेस देन जीरो परसेंट की रिटर्न इसने ओनली 0.37% टाइम्स ही दिए, जो कि स्मॉल कैप कैटेगरी वाला देखा था उसके बराबर है। और ग्रेटर देन 20% के रिटर्न इसने 21.32% टाइम्स दिए हैं। 15 से 20% के रिटर्न इसने काफ़ी ज़्यादा बार दिए, 27.57% टाइम्स, जो कि काफ़ी अच्छे रहे हैं। और फिफ्थ नंबर का जो मैंने mutual fund लिया है वो है आपका लार्ज कैप कैटेगरी से, यानी ब्लू चिप mutual fund है। ये mutual fund होते हैं जो रिटर्न्स कम देते हैं लेकिन रिस्क सबसे कम लेके चलते हैं। तो हमारा पोर्टफोलियो ऐसा होना चाहिए जिसमें कम रिस्क वाले mutual fund भी हो। ऐसा नहीं कि हम सारे ऐसे mutual fund परचेज कर लें ज़्यादा रिटर्न के चक्कर में, जो कि बहुत ज़्यादा रिस्क लेते हो। तो मैंने फिफ्थ नंबर का mutual fund large cap category से लिया है, यानी ब्लू चिप mutual fund. इसका नाम है Canara Robeco blue chip equity fund direct growth. इसकी जगह आप एक्सिस ब्लू चिप फंड भी ले सकते हैं, आपकी चॉइस है। दोनों ही काफ़ी अच्छे mutual fund है। मैंने यहाँ पे केनरा रोबेको को सेलेक्ट किया है। इसने भी अपने कैटेगरी एवरेज को काफ़ी अच्छे से बीट किया है और 2016 में ये रिटर्न परफॉर्म कर रहा था यहाँ पे 16.77% के, जो कि काफ़ी अच्छे रिटर्न थे, जैसा कि लार्ज कैप कैटेगरी का फंड है। और करंट रिटर्न परफॉर्म कर रहा है 25.14% के। डाउन साइड प्रोटेक्शन देखें तो इसने कभी भी 0% के रिटर्न परफॉर्म नहीं किया, हमेशा जीरो से ऊपर के रिटर्न परफॉर्म किए। जब कैटेगरी एवरेज नेगेटिव में 8.57% रिटर्न दे रहा था, तब ये पॉजिटिव में रिटर्न दे रहा था, यानी आपका जो investment है इसको इसने नेगेटिव में नहीं जाने दिया है। इसको थोड़ा और हम डिटेल में समझे तो लेस देन जीरो परसेंट के रिटर्न तो इस mutual fund ने कभी परफॉर्म किए नहीं है, और जबकि कैटेगरी एवरेज ने 29.54% टाइम्स लेस देन 0% के रिटर्न परफॉर्म किए। ग्रेटर देन 20% के रिटर्न इसने थोड़े से कम दिए क्योंकि ये रिस्क कम लेके चलता है। तो यहाँ पे 8.82% टाइम्स इसने ग्रेटर देन 20% के रिटर्न परफॉर्म किए और 15 से 20% के रिटर्न ने तो इसने काफ़ी ज़्यादा बार दिए, 47.06% टाइम्स, और 12 टू 15% के रिटर्न्स इसने 9.93% टाइम्स दिए। फ्रेंड्स, काफ़ी अच्छे mutual fund है, इन्वेस्ट, इन्वेस्ट करके आप एक अच्छा पोर्टफोलियो बना सकते हैं। लेकिन किसी भी mutual fund में इन्वेस्ट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से अच्छे से कंसल्ट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फ्रेंड्स, ये कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं है। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। यदि पसंद आए तो इसको लाइक जरूर कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। और फ्रेंड्स, सबसे इंपॉर्टेंट बात, हम आपके लिए बहुत मेहनत करके बहुत अच्छे अच्छे mutual fund बताते हैं, बहुत अच्छे अच्छे इन्वेस्टमेंट स्कीम्स बताते हैं, और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब किए बिना ही छोड़ देते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो इसको सब्सक्राइब जरूर कीजिए, और पहले से सब्सक्राइब किया हुआ है तो इसको लाइक कीजिए और सभी के साथ शेयर कीजिए और हमारे मनोबल को बढ़ाने का थोड़ा सा प्रयास कीजिए। फ्रेंड्स, मिलते हैं किसी और अच्छे धमाकेदार इंफॉर्मेटिव वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।